हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं आपको Building Materials के मोस्ट इंपोर्टेंट एमसीक्यू करवाऊंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ही lecture. Question number 1, in fineness test of rapid hardening Portland cement the residue on IS sieve number 9 should not be more than. Rapid hardening Portland cement के फाइनेस टेस्ट में IS sieve number 9 में रेजिड्यू की रेजिड्यू ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कितने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए वो हमको बताना है। रेजिड्यू मतलब जो बचा हुआ पदार्थ है वो कितने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा 5%, तो बी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। Question number second, initial setting time is maximum 4। Initial setting time अत्यधिक होता है, वो हमको बताना है किसके लिए होता है, मैक्सिमम होता है इनिशियल सेटिंग टाइम, तो, तो इसका आंसर हो जाएगा low heat Portland cement. Low heat Portland cement का इनिशियल सेटिंग टाइम मैक्सिमम होता है, सी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। Question number third, total heat of hydration of cement is independent of. Cement का total heat of hydration independent होता है, इंडिपेंडेंट मतलब डिपेंड नहीं होता है, किस पे डिपेंड नहीं होता है वो हमको यहाँ बताना है। तो सी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा, फाइननेस ऑफ सीमेंट पे इंडिपेंडेंट होता है, यानी कि डिपेंडेंट नहीं होता है, ठीक है। तो सी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा क्योंकि फाइननेस ऑफ सीमेंट पे डिपेंड नहीं करता है। Question number 4, the setting time of cement is influenced by. Cement का सेटिंग टाइम किसके द्वारा प्रभावित होता है वो हमको बताना है, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा ऑल ऑफ the above, यानी कि यहाँ जो ऑप्शन दिए हैं ए बी सी, ये तीनों ऑप्शन यहाँ सही हो जाएंगे। पहले ऑप्शन में दिया percentage of water and its temperature, तो ये ऑप्शन भी यहाँ सही हो जाएगा, इससे भी प्रभावित होता है। बी ऑप्शन दिया temperature and humidity of air, इससे भी प्रभावित होता है। और सी ऑप्शन दिया amount of kneading the paste, इससे भी प्रभावित होता है। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा all of, all of the above हो जाएगा, डी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। Question number 5, the time taken by dicalcium silicate C two S to add to the strength of cement is. Dicalcium silicate द्वारा सीमेंट की ताकत बढ़ाने में लगने वाला समय हमको यहाँ बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 14 से 28 डेज हो जाएगा, 14 टू 28 डेज इसका आंसर हो जाएगा, ई ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। Question number 6, dicalcium silicate C two S. Dicalcium silicate C two S के बारे में हमको यहाँ बताना है, तो यहाँ इसका आंसर हो जाएगा, हाँ, यहाँ पर जो ऑप्शन दिए इनमें से इसका आंसर हो जाएगा generates less heat of hydration, D option यहाँ करेक्ट हो जाएगा। Question number 7, the compressive strength of concrete is basic, basically related to. Concrete की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बेसिकली रिलेटेड होती है, मतलब किससे यहाँ संबंधित होती है हमको यहाँ बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा हाइड्रेट स्पेस रेशो हो जाएगा। तो अब यहाँ पर किससे संबंधित होती है जी, हाइड्रेट स्पेस रेशो से संबंधित होती है, बी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा।
Question number eight, an excess of free lime in Portland cement. Portland cement में फ्री लाइम की अत्यधिकता के बारे में हमको बताना है। तो इसका अत्यधिकता के कारण यानी क्या हो जाएगा, उसके कारण क्या होंगे वो हमको यहाँ बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा causes unsoundness in the product. तो यानी कि जो फ्री लाइम है उसकी अत्यधिक मात्रा के कारण क्या हो जाएगा, यहाँ पर सीमेंट में अनसाउंडनेस हो जाएगी। सी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। Question number nine, the compressive strength of OPC after three days is expected to be more than. यहाँ पर हमको ओपीसी की तीन दिन तीन दिन बाद की यहाँ कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बताना है, कितनी से ज़्यादा होनी चाहिए वो हमको यहाँ बताना है, कितनी मतलब ज़्यादा है, उस कितनी एक्सपेक्ट करती है वो हमको यहाँ बताना है। तो कितना हो जाएगा इसका आंसर सेवनटीन, वो सॉरी सिक्सटीन एम पी हो जाएगा, सोलह मेगा पास्कल इसका आंसर हो जाएगा। ए ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। Question number ten, the cement from the warehouse is taken out on the basis of. तो इस वेयर हाउस है, उस वेयर हाउस में जो सीमेंट है, सीमेंट को हम वहाँ पर स्टोरेज करते हैं और वहाँ से सीमेंट को हम निकालते हैं, रखते हैं, वो किस बेसिस पे आ, करते हैं अपन, तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। तो ये ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। फर्स्ट इन फर्स्ट आउट का मतलब क्या है, यानी कि जो हमने वेयर हाउस में जो सीमेंट का स्टोरेज किया है, सबसे पहले जो स्टोरेज किया है उसको हम फर्स्ट इन बोलेंगे। और सीमेंट का मतलब जब सबसे पहले जो हमने सीमेंट वहाँ पर स्टोरेज की थी उस सीमेंट को हमको क्या करना होगा, सबसे पहले उसी सीमेंट को हमें वहाँ से निकालना होगा। क्योंकि क्या होता है, जितनी सीमेंट की पुरानी होती जाती है उससे क्या होता है, सीमेंट की स्ट्रेंथ कम होती जाती है। इसलिए वेयर हाउस में जो सीमेंट का स्टोरेज करते हैं, सबसे पहले सीमेंट हमने स्टोरेज की थी उस सीमेंट को हम सबसे पहले निकालेंगे। ठीक है, तो ये ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा।